वीवियन दिसेना दो महिने की बच्ची के हैं पिता गुप चुप तरीके से शादी की खबर के बाद वीवियन को लेकर एक और खुलासा टीवी एक्टर वीवियन डिसेना इस समय सुर्खियों में है वीवियन डिसेना दो महिने की बच्ची के पिता है इस तरह की खबर सामने आई है दरसल एक इंटेटेन्मेंट अखबार ने अपनी खबर में इस बात का दावा किया है कि वीवियन डिसेना दो महीने की बच्ची के पिता है और इस बात की जानकारी उन्हें वीवियन से जुड़े एक सूतर से मिली है दरसल कुछ समय पहले वीवियन सुर्खियों में थे कहा ये जा रहा था कि उन्होंने गुप्चुत तरीके से शादी कर ली है और वो एक साल से शादी के बंधन में बंधे हुए है दरसल उन्होंने नौरान अली के साथ शादी की है इस तरह की खबर बीते दिनों सुर्खियों में थी हलाकि वीवियन की तरफ से अभी इस बात की आपचारिक जानकारी नहीं दी गई है आपको बताते हैं कि वीवियन डिसेना अपने व्यक्तिकत जीवन को प्राइवेट रखना चाहते हैं और यही कारण है कि उनके बारे में कोई भी खबर जल्दी सारवजनिक नहीं होती खबर यह है कि वीवियन डिसेना ने नौरान अली से करीब एक साल पहले ही शादी कर ली थी और दो महिने पहले उनके घर में किलकारी गुंजी है और वो एक बच्ची के पितावने हैं जिस सूतर ने इस बात की जानकारी दी है उन्होंने बताया कि नौरान अली अपनी बच्ची के साथ तस्वीरे सोचल मीडिया पर पोष्ट कर दी है लेकिन नौ कि सोचल मीडिया अकाउंट प्राइविट है इसलिए कोई भी तस्वीर अब तक लोगों के सामने नहीं आई है इससे पहले वीवियन डिसेना वहबीज दुराब जी के साथ शादी के बंधन में बंधे थे लेकिन किसी कारण वस वो शादी नहीं चल पाई और इनके बीच तलाग हो गया था बीवियन डिसेना की अगर बात करें तो वो फिलहाल टीवी से दूर चल रहे हैं लेकिन उमीद है कि वो जल्द ही टीवी पर वापसी करेंगे टीवी और इंटर्टेंब्मेंट से जुड़ी इसी तरह की खबरें लगातार पाने के लिए आप जुड़े रहे हमारे चैनल से और अपनी प्रतिक लिए कमेंट्स के जरीए हम तक जरूर पहुचाएं